हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी वाइफाई राउटर का जो भी प्री शेयर्ड की होता है उसे आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो या फिर देख सकते हो तो गाइज वीडियो के इंट देखना शलिए तो शुरू करते हैं तो गाइज किसी भी वाइफाई का प्री शेयर्ड की देखने के लिए आपको सबसे पहले ओपन करना होगा प्ले स्टोरे उससे उसको उपन करने के बाद यहापर आपको सर्च बार मिलेगा वहापर आपको सिंप्ली टाइप करना है इंस्पेक्ट एंड एडिट ह्टीमल तो एप्लिकेशन आपको दिखाई दे रहा है उससे आपको सिंप्ली इंस्टाल कर लेना है तो गाइज यहापर मैंने इस एप्लिकेशन को इंस्टाल कर लेना है आपको भी इस एप्लिकेशन को सबसे पहले इंस्टाल कर लेना है इंस्टाल करने के बाद आपको अपना जो भी तो गाइज यहाँ पर मैंने SED link जो भी वाइफा है इसको मैंने connect कर लिया है और इसी का जो भी प्रिशेर्ड की है वो मैं आपको find out करके दिखाने वाला हूँ उसको find out करने के लिए आपको सबसे पहले उस पर tap करके इसका जो भी IP address है उसे आपको simply copy कर लेना है तो इसका जो भी gateway जो भी है इसके नीचे जो भी आपको IP address दिख रहा है उसे आपको simply copy कर लेना है तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ तो इस application को open करने के बाद कुछ ऐसा वाला interface आपके सामने आने वाला है यहाँ पर आपको दो search बार मिलेंगे जो भी उपर वाला search बार है उस पर आपको simply tap करके जो भी लिखा हुआ है उसे आपको simply delete कर देना है डिलिट करने के बाद गाई जो भी आपने IP address को copy के आए उसे आपको simply paste कर देना है तो यहाँ पर में कर लेता हो पेस्ट करने के बाद आपको simply search बार option पर क्लिक कर लेना है उस पर क्लिक करने के बाद गाई कुछ ऐसा वाला interface आपके सामने आने वाला है यहाँ आपको simply password की ज उस पर क्लिक करने के बाद गाई यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक option दिखाई दे रहा होगा pre-shared की इसी को आपको ढूंडा है लेकिन गाई यह जो भी pre-shared की है वो hide है इसे देखने के लिए आपको यहाँ पर three dots दिख रहे होगे उस पर simply tap करके यहाँ पर edit page source पर क्लिक क हुआ है तो गाई यह जो भी pre-shared की है आप जैसे आप नीचे आते हो जो भी पहले वाला आपको psk expression यह वाला जो भी option दिखाई देगा उसके नीचे जो भी लिखा हुआ होगा वो आपका wifi का password होगा तो गाई मेरे case में इसका जो भी password है वो यह है यहाँ पर मैं इसको highlight करक हो copy करने के बाद मेरे वाइफाई वे open करके इस वाइफाई को सबसे पहले में forget कर लेता हूँ तो guys forget करने के बाद इसको अगर मैं connect करने के कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर मुझे password मांग रहा है जो भी मैंने password copy किया था उसे आप मैं simply paste कर लेता हूँ यहाँ पर मैं show password के जरी आपको वही password है यहाँ आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ तो guys आप screen पर देख सकते हो कि मैंने जो password copy किया था वही हाँ पर लिखा हुआ है इसे simply मैं connect पर क्लिक करके आपको proof दिखा देता हूँ कि यही इसका जो भी pre-shared की है वो है तो आप simply देख सकते हो कि मैंने जो भी wifi वह connect हो चुका है तो guys इस तरीके से आप भी किसी भी wifi router का pre-shared की देख सकते हो तो guys जो वीडियो अच्छे लगे तो like जरू करना चैनल पर नहीं तो subscribe भी जरू करना मिलते हैं गली वीडियो में